निर्भया गैंगरेप के एक और दोषी विनय शर्मा की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई होगी। विनय शर्मा के वकील ने राष्ट्रपति द्वारा खारिज दया याचिका के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। इससे पहले निर्भया गैंगरेप और हत्या के मामले में चारों दोषियों के खिलाफ नया डेथ वारंट जारी करने के लिए निर्भया के माता-पिता और दिल्ली सरकार ने निचली अदालत का रुख किया। कोर्ट में बुधवार को इस मामले में सुनवाई हुई। इससे पहले 7 फरवरी को निचली अदालत ने tiharjail प्रशासन की याचिका को खारिज कर दिया था, जिसमें दोषियों को फांसी देने के लिए नई तारीख की मांग की गई थी। कोर्ट ने कहा, जब दोषियों को कानून जीवित रहने की इजाजत देता है तब उन्हें फांसी पर चढ़ाना पाप है। बुधवार को कोर्ट ने बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए निर्भया की मां ने कोर्ट में फूट फूट कर रो पड़ी। निर्भया के माता-पिता द्वारा एक याचिका दायर की गई थी, जिसमें चारों दोषियों के लिए नया डेथ वारंट जारी करने की मांग की गई थी। कोर्ट से बाहर आकर निर्भया की मां ने कहा कि न्यायाधीश दोषियों को फांसी देने की तारीख तय नहीं करना चाहते और उन्हें समर्थन दे रहे हैं और मैं सुप्रीम कोर्ट में डेथ वारंट जारी करने की अपील करती हूं, क्योंकि पटियाला हाउस कोर्ट नए सिरे से डेथ वारंट जारी करने के मूड में नहीं है।
सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि नहीं, फ्रेश डेथ वारंट जारी करो।
हाँ, हाँ।
आज वो आके हाथ जोड़ के खड़ा हो गया तो एक दिन में सब कुछ बदल गया।
ये डिले टैक्टिस ही है, नौटंकी है।
हमारा ढीले टैक्टिस नहीं है तो कल वो वकील आएगा तो कहेगा कि हमको चार दिन का पढ़ने का टाइम चाहिए, लेकिन ये कोर्ट क्यों नहीं समझ रहा है?
बिल्कुल है। हाँ, बिल्कुल चाहिए, बोलेगा।
वकील भी तो आएगा, कहेगा कि हमको ये जानबूझ के ढीले करने की कोशिश है। वकील आएगा, कहेगा कि हमको हमको ये चाहिए, हमको हमको डॉक्यूमेंट
नहीं नहीं बोल दिया, बोल दिया, नहीं नहीं वो नहीं बोल सकता।
हम्म।
चाहिए, हमको पढ़ने का टाइम चाहिए, तब तो वो ढीले करते रहेंगे।
कोर्ट ने बोल दिया नहीं बोल सकता।
तो आज ही, आज ही।